तो हेलो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं GST यानि Goods and Service Checks के बारे में में को पता आप में से काही लोग इस बारे में पहले से जानते होंगे कि GST एक जुलाई से रोल आउट होने वाला इंडिया में और आप में से बहुत से लोग एक्षिली में GST के बारे में काफी नौलिज रखते होंगे स्टिल में को लगा कुछ लोग अभी भी है जिनको अच्छे से GST के बारे में नहीं पता इसलिए मैं एक सीरीज और वीडियो बनाने की सोचे जिसमें मैं जिसकर के सारे बैर से सर्थ क्लिए करऊंगा और इस वीडियो में हम बैसिक ऑव जिसक बारे में बात करेंगे पार्ट वरण थ न तर्वी और जो आपको ज जाननी ज़रूरी करना में एन गौटS सारे indirect taxes का mail है जैसे आपको current tax structure इंडिया में पता होगा कि direct taxes होते हैं और indirect taxes होते हैं अपनारे direct taxes में आता है हमारा income tax और indirect taxes में आता है हमारे excise duty, VAT, service tax, sale tax तो भो सारे taxes जो हमारे indirect taxes में आ रहे हैं वो क्या convert हो जाएंगे GST मलब कि सारा का सारा हमारे indirect taxes क्या हो जाएंगे एक tax में चले जाएंगे वो क्या हो जाएगा goods and service tax तो common tax लगेगा goods and services की sale पर उसको बोलते हैं goods and service tax यानि GST तो GST इंडिया में आने से पहले काफी countries में already applicable है इवन पाकिस्तान में भी GST rollout हो चुका है तो यह कुछ countries है जिसमें GST के rates है अलग अलग countries है जहां पर अलग अलग रेट्स है अब इंडिया में GST के rates क्या होने वाले इंडिया में है चार rates होने वाले हैं 5% 12% 18% और 28% 5% होते हैं जो basic necessities की चीज़ है उनमें 5% लगेगा और जो 12-18% वाली इसमें maximum goods and services fall करने वाली है और जो हमारी 28% वाले रेट है उसमें सारी luxury items आईटमस आएगी I hope यहां तक सब clear हो चुका होगा आपको अगर आपको थोड़ा सब डाउट हो किसी भी स्टेट ड्यूटी लगेगी उसमें तबाको पर GST भी लगेगा और एक्साइज ड्यूटी भी लगेगा क्योंकि यह सॉफ्ट टार्गेट होता है जिणा टैक्स चार्ज करो उतना ही कम यह रियल स्टेट पर अभी भी स्टमड्यूटी लगेगे उसमे भी GST अप्लीकेबल नहीं होगा अब क्याते है प्रेजेंट इंड्रेक्ट इंडिर्ट स्ट्रेक्शर आपको बिताता हूँ प्रेजिन इंटरीक्ट स्टॉक्चर्टर है, क्या है? आप पहले कोई भी चीज मनिफर्टा करते हैं उस पे एक सायल्स डूटी लगता है ऐसको इस पर कोई भी सर्विसल डैंक किसी को सब्रटा जोकर कोई भी सर्वीसिस डेते हैं अभी current का indirect text structure अब इसको पूरे को कौन replace करने वाला है GST custom duty अभी भी लगी custom duty के बहुत सारे components होते हैं तो कुछ components की जगा लेगा आपका GST बाकी पे custom duty अभी भी लगती रहेगी तो GST के हैं तीन components पहला component है CGST CGST क्या है central GST as name suggest करता जैसे की जो यह CGST है इसका share जाएगा central government के पास उसके बाद आता है SGST SGST क्या state GST इसका share जाएगा state government के पास यह जो दोनो CGST और SGST है यह दोनो कब लगेंगे जिब आप एक ही state का समान एक ही state में बेचेंगे जैसे की हरियाना का dealer है और हरियाना के यह consumer को समान बेच रहा है से दूसरे state में goods बेचेंगे तब लगेगा और इसका जो हिस्सों आएगा वह किसमें share होएगा central state में ब्राबर ब्राबर या जो भी इनका terms होगी उसमें share होएगा CGST किस की जगा लेने वाला CGST उन टक्सिस की जगा लेने वाला जो central के पास जाते थे जैसे की exercise duty sales tax service tax उन की जगा लेगा CGST ऐसी SGST किस की जगा लेगा जो हमारे state के पास टैक्सिस जाते थे like wet, purchase tax, entertainment tax, luxury tax, entry test जो यह सारे state के पास टैक्सिस जाते थे वो उसकी जगा लेगा और SDST, जो हमारी Central की revenue थी, वो Central के पास रहेगी, जो State की revenue थी, वो State की पास रहेगी, और जो दोनों के पास share होती थी, वो IGST में आ जाएगी, तो GST के components को इस तरीके से बनाए गया है, कि Central को भी नुकसान ना हो, ना ही State को नुकसान हो, अब आपको मैं एक example लेके समझाता और Interstate Supply होगी, क्या होगी, आप लेगे, कि एक location से, दूसरे location पे, अगर हम समान बेच रहे हैं, तो उस पे क्या लगेगा, CGST और SGST, मलब हर्याना में है, हर्याना से ही समान जा रहा है, और हर्याना में ही विकरा है, तो क्या लगेगा, CGST और SGST, इसमें क्या है, कि, इसमें सिंपल है, कि from one state to that state only, अगर दूसरे state में जाता है, तो नहीं लगेगा, CGST और SGST, इसी तरह है, अगर हम हर्याना से पंजाब में समान बेचते, तो IGST लगता, IGST obviously higher rate होगा, कि CGST और SGST का combination होगा, आपको एक और बातातू, जो यह दोनों पे tax का rate है, वो similar होगा, कि अकर SGST CGST को add कर ले, तो वो IGST के equally ही होगा, तो इसमें क्या, इसमें भी वह है, delivery of goods is important, कि अगर स्टोक भी ट्रांसर कर रहे है, एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में तब भी आपको IGST देना पड़ेगा, और imports के case में आपको basic custom तो देना ही पड़ेगा, plus IGST भी देना पड़ेगा, जैसे मनें आपको पहली बताया था कि custom duty नहीं change होगी, custom duty के आगे चो उनके parts होते हैं, CBD भी गह रहा, उसकी जगए IGST आ जाएगा, इसी तरह services पे भी, services अगर एक state से उसी statement ट्रांफर हो जाए है, तो CGST और SGST लगेगा, और एक state से दूसरे state में जा रहे है, तो IGST लगेगा अब क्या है, present scenario क्या था, अब आपको detail में example लेके बताता हूँ, मैं, पहले क्या था, एक raw material manufacturer company थी, वो manufacture करती थी, कोई goods, तो उस पे VAT लगता था, और excise लगता था, आपको example है, store पे की value लेके चलता है, उस पे 10 रुपे cent exercise duty लगती है, और 11 रुपे वैट लगा था, यह मै hypothetically ले रहा हूँ, यह exact percentage नहीं है, तो यह समझाने के लिए hypothetically ले रहा हूँ में आपके लिए, ठीक है, तो उसकी invoice की value होगी 121 रुपेगी, ठीक है, अब उसने बेचा वो समान, जो हमारा final raw material बनाने वाला है, जो हमारा final finished good बनाने वाला है, sorry, तो finished good बनाने वाले को भी दु जो जो जिसने manufacture किया final product वो उसको dealer को बिचेगा, अब dealer के पास जो जाएगा dealer को दुबारा से वैट देना पड़ेगा, dealer को excise नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि वो manufacturing पे लगती है, अब dealer उसको sale करता है, तो उसको जो पुराना tax pay हो चुका है, उसका credit मिल जाएगा, और जो उसको extra जो profit पे उसको देना पड़ेगा, वो उसको देगा, तो इस scenario में central के पास जाता है 11 रपे और state government के पास जाता है 13 रपे के करीब tax, अगर GST आता है, GST में करेगा, जब raw material manufacturer होगा, उसे दो components देना पड़ेगे, SGST और CGST, दोनों को 10-10 रुपे ले लिया है मैंने, और म interstate लेता तो उसको IGST देना पड़ता है, वो भी 20 रुपे, अब जो finished good manufacture होगा, उसको भी same SGST और CGST देना पड़ेगा, प्लस वो जो पराना पहले दे चुका है, CGST और SGST उसका credit मिल जाएगा, उसी तरह आगे जब dealer जाएगा, उसको भी CGST और SGST देना पड़ेगा, और उसको पुराना उसका credit मिल जाएगा, और इस case में दोनो state government और central government के पास, दोनों के पास 12 रुपे 10 पैसे का tax collect होएगा, तो देख रहे हैं, जादा फरक ने बड़ा, state को थोड़ा नुकसान हो रहा है, और central को थोड़ा पैद हो रहा है, अगर GST की कोई news follow करता हो, अगर आपको प होगा, वो क्या होएगा, central government bear करेगी, इस चर्थ पर state governments ने GST को हरी जंडी दिया है, इसी तरह सर्विसिस पर भी, services देगा, input service provider आगर देगा, तो उस पर CGST और SGST देना पड़ेगा, फिर output service provider देगा, वो भी CGST और SGST देगा, तो finally वो consumer को बेचेगा, तो भी CGST और SGST देना देगा, तो 10 पर का service tax लगता था, उसका credit लेता था, output service provider लेता था, वो 11 पर पड़ता था, output service provider भी फिर आगे बेच था, तो उसे service tax देना पड़ता था, और पहले का credit मिलता था, तो इस तरह साब से सिर्फ 11 पर जाता था, वो भी central government के पास, तो GST के basics में फिलाल इतना ही था, part 1 है यह, इसके बाद मैं series of videos लेके आता रहूँगा, part 2, part 3, जिसमें मैं कुछ advanced concepts समझाऊँगा आपको GST के, अगर आपको video अच्छी लगी हो, तो please subscribe कीजेगा, और अगर आपके कोई questions हो, तो please comment कीजेगा, तब तक के लिए, bye bye, signing off for the day, take के,